बेस्ट लैप्टप और बिजनस के लिए तो भी अगर आप अपना बिजनस कर तुए 2021 में अगर आपको लैप्टप सर्च आउट कर रहे हैं अगर आपका विल्डे 50,000 है ये वीडियो श्पैशली आपके लिए तो स्टार्ट करते हैं बात करते हैं सीधा नमबर फो की बात कर करते लिकिन नमबर फो की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहतो मैं जितने भी आपको लैप्तौब बताऊंगा वो सबी सबसे पहले भिशब्स के लिए प्लस भी अगर sales अगर आपको ट्रावलिग के लिए मतल repeatedly 1 में जो लैप्टप आपको बैस्ट दी मेल रहे है ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, मैं इस budget range में इस laptop को ना रखूँ because इसके दो reason देखने को मिलते हैं कि आपको build quality and उसके साथ specification बहुत अगड़े मिल जाते हैं, एक इसका minus part भी देखने को मिलता है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते हैं, ग्राफिक काड की बात करो, आपको NVIDIA MX3502GB देखने को मिल जाता है उपरेनी चैसने की बात करूँ, आपको Windows 10 देखने को मिल जाते है, प्लस बैंटरी की बात करूँ, आपको 10 hours का बैंटरी backup प्रवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ, आपको 51,000 के बज़ेड में MI Notebook Horizon देखने को मिल जाएगा तो यहर में स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिये, MI Notebook Horizon के, अभी बात करते है कि ये laptop के लिए लोगों को लेना जाएए आपके लिए भी best deal होने वाले है, प्लस भी अगर आप student पढ़ते हो, पढ़ाते हो, उसके बाद अगर आप online classes लगाते हो, offline classes लगाते हो प्लस अगर आपने gaming विए अभी करनी है, आपको इस laptop पे कर सकोगोगे, आपको कोई भी problem नहीं आने वाली, प्लस इसके साथ आपको HD web camera भी free देखनी को मिल जाता है, अभी बात करते हैं, इसके minus point की बात करूँ, आपको 8GB RAM तो मिल जाती है, लेकिन आपको अपकरेट करने क मतलब option नहीं मिलता, 12GB तक भी नहीं देखनी को मिलता, अगर वो चीज़ मिलती है, तो भई मैस laptop को number 2 पर या number 1 पर ही रखता, because specification के according, build quality के according, प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है, कि आपको typing ज़्यादा करनी पड़ती है, data interest बगारा करते हो, आपके लिए भी perfect deal होने वा Acer Aspire 5 को, तो सबसे पहले बई, मैं आपको कहा देना चाता हूँ, अगर आपका प्लेड 50,000 से भी कम है, तो आप इस laptop के और जा सकते हो, ये laptop आपको 45,000 से लेके, आपको 50,000 के बज़र तक देखने को मिल जाता है, like इसका बज़र कम भी देखने को मिल जाता है, कई बार, ह जो की IPS panel display, जो की 16 refresh rate के साथ देखने को मिल जाता है, तो 16 refresh rate average display होता है, इतना तगड़ा भी नहीं होता, मतलब आप इतने price range में इतना expect भी नहीं कर सकते हैं कि आपको 144 refresh rate देखने को मिल जाता है, प्रसेसर की बात करूं, आपको i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते, expendable करने का option मिलता है, आप 16GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 5 12GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को Nvidia G4 MX350 देखने को मिल जाता है, वो भी 2GB के साथ आता है, देखने को, ठीक है, अपरेणी system की बातों को Windows 10 मिल जाता है, बैंटर की बातों को 8 hours का battery backup provide कर देता है, price की ब करना है, आप कर सकते हो, बस आपने इतने द्यान में रखना है, कि आपने जो RAM है, उसको upgrade कर लेना, अगर आपको 8GB देखने को मिलती है, आपने 16GB तक चल जाना, minimum 16GB तक आपने चल जाना, आपको जो software वेगर है, वो बहुत easy चलेगा, कोई भी problemation आपको नहीं आने वाला, अ वो भी बात करते है, number 2 की, लेकिन बात करने से पहले मैं आपको बता देना जाता हूँ, number 2 and number 1, मैंने दोनों को combine कर दे, विकास दोनों ही, एक ही brand से आपको देखनी तो मिलते है, मैं बात कर रहा हूँ, Acer Spire 7 की end मैं बात कर हूँ, Acer Nitro 5 की, तो सबसे पहले मैं आपका जो confusion है, वो दूर कर देता हूँ, अगर आपको gaming design नहीं चाहिए, तो आपके लिए perfect deal हो सकता है, Acer Inspire 7, लेकिन अगर आपको gaming design से फ़र्क नहीं पड़ता, तो Acer Nitro 5 आपके लिए perfect deal हो सकता है, अगर आपने gaming करनी है, उसके बाद अगर आपने video acting करनी है, traveling के लिए चाहिए, अगर आपको कोई भी heavy software यूज़ करना है, video acting करना जाते हो, 4K भी गहलार, try करना जाते हो, आपके लिए भी बहुत सही deal होने वाले, तो आप जा सकते हो, इससे Nitro 5 के और आपको gaming design नहीं चाहिए, इससे रि refresh rate के साथ आती है, आप processor की बातों को i5 9th generation के साथ मिलेगा, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है, प्लस आप पगरेट कर सकते हो, 32GB तक प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को GTX 16504GB मिल जाएगा, प्रेटी जिसने की बात करूं, आपको Windows 10 मिल जाती है, प्लस आवस का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता, प्राइस की बातों, इसका प्राइस आपको 54,000 के बगरे में देखने को मिलेगा, तो यहार मेन स्पैसिफिकेशन में आपको बता दिये, Acer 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 7 के, अभी बात करते है, Acer Nitro 5 की, तो डिस्प्ले की बातों को 53.6 inch Full HD display मिल जा परवाइड कर देते हैं, प्राइस की बात करूँ, इसका प्राइस आपको 57,000 के बदर में देखने को मिल जाएगा, तो यहार मेन स्पैसिफिकेशन में आपको दोनों ही लैप्टॉप्स के बता दिये, तो प्लस मैं आपको कहा देना चाता हूँ, जो Acer Nitro 5 है, जाँ Acer Aspire इनका प्राइस इंक्रीज हो जाता है, 50,000 से अपर चल जाते हैं, लेकिन अगर आप एक्स्टा पे कर सकते हो, आपके लिए बहुत तग्रे होने वाले हैं, मैं आपको रिकमेंड करना जाता हूँ, अगर आपका बिदे पचास हजार है, 50,000 के अपर भी अगर आप जा सकते ह सकते हो, तो इस से निट्रो फाइब, आप उस क्या जा सकते हो, लॉंग टैम पिर अगर आपने यूज करना, कोई हैवी सॉफ्टर यूज करना, फूर्टे में वीडियो ट्राइ करनी है, अगर आपने गीमिंग करनी है, जा अगर आपने कोई भी मदल हो, कोई भी लोड़ फाइल पर काम वगर अभी करना है, आपके लिए पॉप फैक्ट डील हो सकता है, अगर आपका बज़र पचास थाजार से भी कम है, तो इस सर इस पाइर फाइब आपके लिए बैस्ट दील हो सकती है, तो मैंने यार आपको बता दिया, जो भी आप इन में से लेना जाता हो, आप ले सकते हो, सभी के बाइंक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिये हो है, प्लस अगर आपका बज़र चालीस हजार है, अगर आपका बज़र बीच हजार तक भी है, मैंने उनकी भी वीडियो किया मेरी चैनल पर आपको देखने को मिल जाएगी, कोई भी इमने चालीस पड़ते हो पड़ते हो पड़ते हो श्टूरॉटों ऑफिस वर के लिए चाहिए गेमिंग करने हा, प्रोग्रमिंग करने है, कोई भी वी आपने कोई भी रोटिट फाईल पर काम करना है, आप सबी के लिए मैंने पहले ही वीडियो की हुँ यह तो यआर अभ अब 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 लगा इफ अब बन अब बन अब बन